क्या दोस्तों अगर आप भी phonepe ऐप से किसी दूसरे बैंक अकाउंट के अंदर पैसा ट्रांसफर करने के लिए जा रहे थे और वहां पे दोस्तों आपका पैसा ट्रांसफर नहीं हो रहा है और आपको इस तरह का प्रॉब्लम को सामना करना पड़ रहा है, जैसा कि account related issue करके आपने दो तीन बार ट्राई करके देखा होगा, फिर भी आपको बार बार account related issue करके प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। तो इस वीडियो में दोस्तों इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर आ चुकी हूँ। आखिर दोस्तों इस तरह का प्रॉब्लम आता क्यों और हमेशा के लिए दोस्तों ये जो प्रॉब्लम को आप सोल्व कैसे कर पाओगे, कंप्लीट जानकारी दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि आखिर ये जो account related issue आखिर phonepe एप्लीकेशन के अंदर आता क्यों। देखिए दोस्तों मैं आपको पहला नंबर प्रॉब्लम के बारे में बता देता हूँ। देखिए दोस्तों अगर आपका अकाउंट माइनर है और आपका एज दोस्तों 18 साल से ज़्यादा हो गया है और आपने दोस्तों माइनर अकाउंट से नॉर्मल अकाउंट पर आपने दोस्तों कन्वर्ट ही नहीं किया तो आपको account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ सकता है। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए काफ़ी सारे यूजर को पता नहीं होता कि माइनर अकाउंट का मतलब होता क्या है। तो देखिए दोस्तों मैं आपको डिटेल्स में सिंपल भाषा में मैं आपको बता देता हूँ। अगर दोस्तों आपने 18 साल कम एज में दोस्तों अकाउंट ओपन किया और अभी दोस्तों आपका 18 साल से ज़्यादा एज हो गया, तो अभी दोस्तों आपने माइनर अकाउंट से नॉर्मल अकाउंट पर आपने कन्वर्ट ही नहीं किया तो आपको कन्वर्ट भी करना पड़ेगा, ठीक है। ये दोस्तों आपको बैंक में जाना पड़ेगा। तो इसलिए दोस्तों बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, आपको बैंक में जाके दोस्तों आपको नॉर्मल अकाउंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये दोस्तों पहला नंबर प्रॉब्लम है। और उसके बाद मैं आपको सेकंड नंबर प्रॉब्लम के बारे में बता देता हूँ। अगर आपने कम समय में ज़्यादा ट्रांजैक्शन करोगे ना दोस्तों तो उसके बाद भी आपको account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ सकता है। अगर आप कम समय में ज़्यादा ट्रांजैक्शन करोगे तो, तो अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा आप ट्रांजैक्शन करते हो तो उसके बाद आपको account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा। तो इसका दोस्तों 100% सोल्यूशन क्या है, आप उसी दिन में ट्रांजैक्शन नहीं कर पाओगे, आप दोस्तों नेक्स्ट डे 24 घंटे के बाद ही आप पैसा ट्रांसफर कर पाओगे, ठीक है। और ये हो गया दोस्तों सेकंड नंबर प्रॉब्लम, जो कि मैं आपको प्रॉब्लम के बारे में भी मैं आपको बता दिया और दोस्तों सोल्यूशन भी मैं आपको बता दिया। और उसके बाद थर्ड नंबर प्रॉब्लम, जो कि दोस्तों अगर आपने लंबे समय से आपका खाता दोस्तों आपने केवाईसी अपडेट ही नहीं किया तो दोस्तों आपका खाता ब्लॉक कर दिया जाएगा और उसके बाद आप जब भी आप ट्रांजैक्शन करोगे तो आपको account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा। तो अगर आपने लंबे समय से केवाईसी अपडेट ही नहीं किया तो आपको बैंक में जाके फुल केवाईसी दोस्तों आपको अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। तभी दोस्तों account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ता था और जो प्रॉब्लम दोस्तों सोल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों इनमें से सारे दोस्तों ठीक है, मतलब दोस्तों आपने केवाईसी अपडेट भी किया और दोस्तों आपने कम समय पे ज्यादा से ज्यादा ट्रांजैक्शन करते ही नहीं और दोस्तों आपका माइनर अकाउंट है ही नहीं, तो दोस्तों सारा प्रोसेस ठीक है, फिर भी दोस्तों आपको account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा। तो उसके बाद दोस्तों मैं आपको लास्ट तरीका बता देता हूं। आपको सबसे पहले करना है कि दोस्तों अपना मोबाइल पे phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। आपको चले आना बैक, बैक आने के बाद अपना मोबाइल पे phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। phonepe एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद लेफ्ट साइड में प्रोफाइल वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और उसके बाद बैंक अकाउंट और उसके बाद आपने phonepe एप्लीकेशन के अंदर जितने भी बैंक अकाउंट ऐड करके रखा होगा वो सारा का सारा बैंक अकाउंट यहाँ पे शो होगा। और अभी यहाँ पे दोस्तों आपको करना कि आपको जिस वाली बैंक अकाउंट के अंदर account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ रहा है, आपको वही वाला बैंक अकाउंट पर आपको क्लिक कर देना। तो जैसा कि मेरे में दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इस वाली बैंक अकाउंट के अंदर account related issue है, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने क्लिक किया और उसके बाद आपको करना है कि पूरा लास्ट में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अनलिंक बैंक अकाउंट ऑप्शन, आपको पूरा लास्ट वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और उसके बाद आपका जो बैंक अकाउंट को phonepe आपसे डिलीट कर देना। डिलीट करने के बाद आपको चले लेना बैक, बैक आने के बाद अपना मोबाइल पे प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। तो जैसा कि दोस्तों मैंने प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन किया और उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च बार में लिखना है दोस्तों phonepe. जैसा कि यहाँ पे हम सर्च करेंगे phonepe और उसके बाद यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, अगर आपका मोबाइल पे phonepe एप्लीकेशन को अपडेट मांग रहा है तो आपको सिंपल सा करना है कि दोस्तों phonepe एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना। देखिए दोस्तों कभी कभी phonepe एप्लीकेशन अपडेट नहीं होने का कारण दोस्तों काफी सारे प्रॉब्लम को सामना करना पड़ सकता है। जैसे दोस्तों पैसा भी ट्रांसफर नहीं होगा और दोस्तों यूपीआई पिन सेट नहीं होगा और बैंक अकाउंट भी ऐड नहीं होगा। ये दोस्तों phonepe एप्लीकेशन अपडेट नहीं होने का कारण दोस्तों काफी सारे प्रॉब्लम को सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए दोस्तों आप अगर phonepe एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हो और आपको जब भी phonepe एप्लीकेशन अपडेट मांगे तो आपको अपडेट करते ही रहना है, ठीक है। इसे ही दोस्तों ज्यादातर प्रॉब्लम को सामना करना पड़ सकता है, तो इसलिए आपको जब भी phonepe एप्लीकेशन अपडेट मांगे तो आपको अपडेट करते ही रहना है। अभी देखिए phonepe एप्लीकेशन को अपडेट करने के बाद आपको चले आना बैक, बैक आने के बाद अपना मोबाइल पे सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेना और उसके बाद यहाँ पे आपको करने के दोस्तों थोड़ा सा इस तरह स्क्रॉल करते आना है और यहाँ पे देख लेना आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स करके, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। हो सकता है दोस्तों आपका मोबाइल पे डिफॉल्ट ऐप करके भी ऑप्शन मिल सकता है, नहीं तो आप मैनेजर करके भी ऑप्शन मिल सकता है। आपको वही वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपका डिवाइस पे जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉलेड है वो सारा का सारा एप्लीकेशन दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे आपको करने के दोस्तों आपको phonepe एप्लीकेशन को ढूंढना पड़ेगा। तो जैसा कि यहाँ पे हम सर्च करेंगे phonepe एप्लीकेशन को और उसके बाद आपको phonepe एप्लीकेशन पर आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद phonepe एप्लीकेशन का सारा का सारा इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगा। अभी यहाँ पे दोस्तों आपको और एक ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा जो कि स्टोरेज वाला ऑप्शन। यहाँ पे देख लेना दोस्तों, जहाँ पे भी आपको स्टोरेज करके लिखा हुआ आ रहा है वहाँ पे आपको क्लिक कर देना। अगर दिखाई नहीं दे रहा है तो थोड़ा सा इस तरह स्क्रॉल कर लेना है और यहाँ पे देख लेना स्टोरेज करके लिखा हुआ आ रहा है, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। और उसके बाद इसी ऑप्शन पे पूरा लास्ट में देख सकते हो दोस्तों दो ऑप्शन मिलेगा, एक क्लियर डाटा ऑप्शन और एक क्लियर कैश ऑप्शन। तो आपको सबसे पहले क्लियर कैश वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और उसके बाद सेकंड नंबर पे इनका जो डाटा को दोस्तों आपको डिलीट कर देना। देखिए दोस्तों इससे क्या होगा कि आपने phonepe एप्लीकेशन के अंदर जितने भी आपने डाटा यूज किया होगा वो सारा का सारा डाटा दोस्तों डिलीट हो जाएगा और उसके बाद phonepe एप्लीकेशन एक नया वाला एप्लीकेशन बन जाएगा। तो आपको डिलीट करवाना ही पड़ेगा या फिर डिलीट वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और उसके बाद करना कि बैक बटन पे प्रेस कर देना और अपना मोबाइल पे phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद फिर से आपको नया तरीके से मोबाइल नंबर डाल के आपको register sign up process complete करना पड़ेगा। तो आपने जो मोबाइल नंबर से phonepe अकाउंट क्रिएट किया वही वाला मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर देना और उसके बाद प्रोसीड। और अभी आपका मोबाइल नंबर पे पांच अंक का ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पे ध्यान से फिलअप कर देना। जैसा कि मैंने ओटीपी डाल दिया और उसके बाद यहाँ पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा लोडिंग your PhonePe account, तीन चार बार दोस्तों आपको अला परमिशन मांगेगा, इसको आपको तीन चार बार अला परमिशन आपको दे देना है। और उसके बाद आप phonepe एप्लीकेशन के अंदर ओपन हो जाओगे। और अभी आपको करना है कि फिर से लेफ्ट साइड पे प्रोफाइल वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और अभी बैंक अकाउंट, और उसके बाद इसी ऑप्शन पे दोस्तों आपको करना है कि पूरा लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा add new bank account option, आपको पूरा लास्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपने दोस्तों जो बैंक अकाउंट को phonepe आपसे डिलीट किया था, मतलब कि आपको account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ता था, वो जो बैंक अकाउंट को आपने डिलीट किया, अभी वो जो बैंक अकाउंट को फिर से सर्च करके ऐड कर लेना। तो अगर आपका जो भी बैंक नेम यहाँ पे अगर दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको सर्च बाय बैंक नेम वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करके आपका जो भी बैंक नेम सर्च कर लेना, ठीक है। तो जैसा कि मेरा जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मेरा बैंक अकाउंट दोस्तों पूरा पास्ट में ही दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर दोस्तों वेरीफाई होगा, बैंक अकाउंट फाइंड होगा और उसके बाद पहला जैसा आपका बैंक अकाउंट phonepe एप्लीकेशन के अंदर ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद अभी आपको करने के phonepe एप्लीकेशन का होम ऑप्शन पे आपको चले आना। आने के बाद अभी दोस्तों आपने जिसको भी पैसा ट्रांसफर कर रहे थे उसको पैसा ट्रांसफर करके देखना, क्या दोस्तों आपका जो account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ता था, क्या वो जो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। तो इसलिए मैं करूंगा क्या, फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं दोस्तों टू सेल्फ अकाउंट ऑप्शन पे मैं क्लिक करके मेरा ही दोस्तों दूसरे वाले बैंक अकाउंट के अंदर पैसा ट्रांसफर करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं टू सेल्फ अकाउंट ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया और उसके बाद मैं चाहता हूँ कि मेरा जो बैंक ऑफ बड़ौदा इस वाली बैंक अकाउंट के अंदर फॉर एग्जाम्पल के लिए दोस्तों मैं एक रुपये पे करके दिखा देता हूँ, ठीक है। प्रोसीड टू पे वाला ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा और मेरे में दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इस वाली बैंक अकाउंट के अंदर account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ता था। अभी इस वाली बैंक अकाउंट को मैंने सिलेक्ट किया और उसके बाद पे, और अभी दोस्तों मेरा जो चेक का यूपीआई पिन दोस्तों यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। यूपीआई पिन डालने के बाद यहाँ पे राइट वाला ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आपका सामने लाइव प्रूफ के साथ दे सकते हो पेमेंट सक्सेसफुली ट्रांसफर हो चुका है। तो कहने का मतलब एक ही दोस्तों हमारा जो account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ता था, वो जो प्रॉब्लम को मैंने आपका सामने लाइव प्रूफ के साथ सॉल्व करके मैं आपको दिखा दिया। लेकिन दोस्तों ज्यादातर ये जो account related issue problem दोस्तों phonepe एप्लीकेशन के अंदर नहीं होगा। हो सकता है दोस्तों आपका जो माइनर अकाउंट है, आपने दोस्तों अभी तक नॉर्मल अकाउंट पर आपने कन्वर्ट ही नहीं किया, तो दोस्तों आपको बैंक में ही जाना पड़ेगा। अगर आपने ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसफर कर रहे हो तो दोस्तों आपको 24 घंटे के बाद आपको ये जो पैसा ट्रांसफर करने के बाद दोस्तों आपको account related issue करके प्रॉब्लम को सामना करना नहीं पड़ेगा। और अगर दोस्तों आपने लंबे समय में केवाईसी दोस्तों अपडेट नहीं किया तो आपको बैंक में ही जाना पड़ेगा, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बैंक में जाके आपका जो पासबुक जेरॉक्स और दोस्तों Aadhaar card xerox, PAN card xerox और दोस्तों केवाईसी फॉर्म अप्लाई करके आपको दे देना है और आपका प्रॉब्लम दोस्तों 100% सोल्व हो जाएगा। और अगर आपको भली बात से पता है कि सारा प्रोसेस ठीक है तो उसके बाद मैंने इस वीडियो में जो तरीका बताया ऐसा तरीका फॉलो करने के बाद आपका प्रॉब्लम दोस्तों 100% सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरी बात आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपका मन में कुछ भी डाउट होगा, कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो दोस्तों मेरा वीडियो का कमेंट बॉक्स में आपको जरूर कमेंट कर देना, ठीक है, आपका जो भी प्रॉब्लम है। तो दोस्तों यही था वीडियो इस टॉपिक के बारे में। वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना। अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ भी फायदा हुआ, कुछ भी जानकारी मिला तो भाई मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चले मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।